दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में करेंगे Haryana Police Constable Exam के लिए Expected Paper. तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गाइस, आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, कौन सा देश विश्व की पहली महिला विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी करेगा? तो ऑप्शन बी कनाडा। अगला क्वेश्चन बनता है, हरियाणा के किस स्थान से कुषाणकालीन सोने व चांदी के सिक्के प्राप्त हुए हैं? Option B Mitathal. सैंधव स्थल भगवानपुर हरियाणा के किस जिले में है? तो ऑप्शन ए कुरुक्षेत्र। महाभारत में नकुल द्वारा जीते गए किन क्षेत्रों का उल्लेख है? तो ऑप्शन ए रोहतक सिरसा। हरियाणा प्रदेश का कौन सा स्थान अग्रगण की राजधानी थी? तो ऑप्शन डी अग्रोहा। निम्न में से किस स्थान से समुद्रगुप्त के सिक्के प्राप्त हुए हैं? तो ऑप्शन डी मीताथल। अगला है, प्राचीन काल में हरियाणा राज्य अन्य किस नाम से जाना जाता था? ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, ब्रह्मर्षि प्रदेश, ब्रह्मावर्त प्रदेश, ब्रह्मा की उत्तर वेदी। अगला है, मनुस्मृति में किन दो नदियों के मध्य स्थित क्षेत्र को ब्रह्मावर्त कहा गया? ऑप्शन सी सरस्वती एवं दृषद्वती। दाऊजी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन ए बंचारी गांव। महमूद गजनवी ने थानेसर पर कब आक्रमण किया था? तो ऑप्शन बी दस सौ चौदह ईस्वी में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो option B Vyomesh Chandra Banerjee. Silent valley किस राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन बी केरल। संविधान का कौन सा भाग भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में वर्णित करता है? तो संविधान की प्रस्तावना। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो वर्ष उन्नीस सौ उनचास में। आकाश का रंग नीला किसके कारण दिखाई देता है? तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। किस दिन पृथ्वी सूर्य से निकटतम दूरी पर होती है? ऑप्शन बी हो जाएगा तीन जनवरी को। भारत पर नादिर शाह के आक्रमण के समय दिल्ली का शासक जो था वो कौन था? तो मोहम्मद शाह था।
अगला है शक संवत किसने प्रारंभ किया था? ऑप्शन ए कनिष्क ने। काफी पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? ऑप्शन सी बीज से प्राप्त होती है। ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ऑप्शन ए संगीत के क्षेत्र में। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना कब प्रारंभ हुई? ऑप्शन ए जनवरी 2016 में। मनसबदारी प्रणाली निम्न में से किसने आरंभ की थी? ऑप्शन बी अकबर ने। किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान करने की आयु सीमा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई? तो ऑप्शन सी इकसठवें। लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? तो अरविंद घोष। साइमन कमीशन किस वर्ष भारत आया था? तो 1928। निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? ऑप्शन बी नर्मदा नदी। एक एथलीट को निम्नलिखित में से किससे जल्दी एवं अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? तो कार्बोहाइड्रेट। विश्व श्रमिक दिवस वर्ल्ड लेबर डे कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन एक मई। अगला क्वेश्चन बनता है गाइस, मानव शरीर में यूरिया का संश्लेषण कहाँ होता है? तो ऑप्शन बी यकृत में होता है। सुंदरबन के जंगल को क्या कहा जाता है? ऑप्शन बी मैनग्रोव वन। तकलामाकन मरुस्थल कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन सी चीन। ब्रिटिश सरकार की सरकारी रिपोर्ट क्या कहलाती है? Option A blue book. निम्नलिखित में से किस आदेश को व्यक्तिगत आज़ादी का घोतक कहा जाता है? तो हैबियस कार्पस। हरियाणा राज्य की लोकसभा में कितनी सीट हैं? तो ऑप्शन सी दस। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है? तो ऑप्शन ए बृहस्पति। आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो हॉकी से। किस सिख गुरु ने गुरुमुखी लिपि को विकसित किया? तो ऑप्शन ए गुरु अंगद। 1913 ईस्वी में अमेरिका में गदर पार्टी की स्थापना जो है वो किसने की? ऑप्शन बी लाला हरदयाल। निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी कपास मिट्टी के नाम से जानी जाती है? तो ऑप्शन सी काली मिट्टी। सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है?
तो ऑप्शन बी अफ्रीका महाद्वीप। ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी किस रोग हेतु लाभदायक है? तो कॉलरा कह सकते हैं, हैजा। मनी प्लांट किस भारतीय बैंक का एटीएम नेटवर्क है? तो कर्नाटक बैंक। नोबेल पुरस्कार कुल कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? तो ऑप्शन बी छः। आईएसपी का विस्तारित रूप क्या है? तो option A internet service provider. अगला क्वेश्चन है, कांच की बोतल के अंदर पानी जमने से वह क्यों टूट जाती है? तो ऑप्शन बी जमने पर पानी का जो आयतन है वो बढ़ जाता है। भारत में गेहूं का जीन बैंक कहाँ स्थित है? तो करनाल। सर्वाधिक चाय उत्पादन वाला राज्य है? तो असोम। राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई का उसकी लंबाई के साथ क्या अनुपात है? तो ऑप्शन सी दो अनुपात तीन। लीनिंग टावर कहाँ पर स्थित है? तो पीसा। निम्न में से कौन सा जोड़ा सुमेलित है? ऑप्शन ए अर्थशास्त्र की रचना की थी कौटिल्य ने। निम्न में से किस राज्य में आबादी का घनत्व सबसे कम है? तो ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश। भारतीय रिजर्व बैंक का प्रधान कार्यालय निम्न में से किस शहर में स्थित है? तो मुंबई। जीएसटी भारत में लागू करने का सुझाव किसने दिया था? विजय केलकर समिति। मौसम की कौन सी दशा बैरोमीटर पढ़ने में अकस्मात गिरावट से सूचित होती है? तो तूफानी मौसम। मैदानी क्षेत्र में पारिस्थितिकी संतुलन को कायम रखने हेतु वन आवरण का न्यूनतम प्रतिशत है? तो ऑप्शन सी तैंतीस। निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस एक का कुल वन क्षेत्र न्यूनतम है? तो ऑप्शन बी हरियाणा। कृषि संगणना के अनुसार भारत में बोए गए क्षेत्रफल कल्टीवेटेड एरिया के कितने प्रतिशत क्षेत्र पर सिंचाई सुविधा उपलब्ध है? ऑप्शन सी चालीस प्रतिशत। भारत में सर्वाधिक सिंचित क्षेत्रफल वाला राज्य है? तो ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। संसार में सर्वाधिक भैंसों की संख्या कहाँ पाई जाती है? तो भारत में। भारत के संपूर्ण दूध उत्पादन में सर्वाधिक योगदान किस संवर्ग के पशुओं का है? तो भैंस का। निम्न में से क्या ईमेल पते का एक हिस्सा नहीं हो सकता?
तो स्पेस। एक संचार मार्ग जो डाटा को एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरित करता है क्या कहलाता है? तो मीडियम कहलाता है। वाईफाई का पूरा नाम क्या है? तो वायरलेस फिडेलिटी। निम्न में से कौन मैलिशियस सॉफ्टवेयर है? तो ऑप्शन सी मैलवेयर। निम्न में से कौन कंप्यूटर नेटवर्क का प्रकार नहीं है? तो option A remote area network. NIC का पूरा नाम क्या है? तो option C network interface card. निम्न में से कौन सा डाटा संचार सिस्टम राज्यों, देशों अथवा संपूर्ण विश्व में फैला है? तो ऑप्शन सी बैन। कंप्यूटर किस भाषा में कार्य करता है? तो ऑप्शन डी मशीन भाषा में। कंप्यूटर का कौन सा भाग गणना और तुलना के लिए उपयोगी होता है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा A L U, arithmetic logic unit. निम्न में से कौन सी शॉर्टकट की ब्राउज़र पर उपस्थित टैब को बंद करने के लिए उपयोगी होती है? तो option C control plus W. Reasoning के क्वेश्चन जिसमें देखिए निर्देश दिया गया प्रश्न संख्या चौहत्तर से पचहत्तर के लिए क्या कहता है, निम्नलिखित विकल्पों में से संबंधित संख्या अथवा शब्द को चुनिए। जैसे कि चौहत्तर क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन जब भी आता है तो देखिए जिस प्रकार पहले का संबंध दूसरे से होता है उसी प्रकार दूसरे तीसरे का चौथे से या चौथे का तीसरे से निकालना पड़ता है। तो अगर आपको सबसे पहले बत्तीस से अट्ठाईस बनाते हैं तो बत्तीस से अट्ठाईस जिस प्रकार बनेगा वही आगे एक सौ साठ से नया अंक बनेगा, वही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो आप कहेंगे कि बत्तीस से अगर अट्ठाईस बनाना है तो आप क्या करेंगे, तो बत्तीस में आप चार घटा दीजिएगा तो आपका क्या बन जाएगा अट्ठाईस। तो आगे भी यही तरीका लगा के देखते हैं, एक सौ साठ में अगर चार घटा देते हैं तो आपका आता है एक सौ छप्पन, लेकिन ऑप्शन में नहीं है तो आपको दूसरा तरीका लगाना पड़ेगा। तो आप बत्तीस से अट्ठाईस बनाना है तो बत्तीस में सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, आठ का डिवाइड कीजिएगा, आठ चक्कू बत्तीस, और इसमें सात का मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो कितना आ जाएगा अट्ठाईस। ओके, जो कि आगे दिया हुआ है। यही तरीका एक सौ साठ में करेंगे। एक सौ साठ में भी हम लोग आठ का डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा बीस, और इसमें सात का मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि ऊपर भी किया था, तो कितना आ जाएगा एक सौ चालीस। तो option D is right answer. अगला क्वेश्चन करते हैं, जिस प्रकार कबई का संबंध है मीठा पानी या मीठा पानी का संबंध है कबई से, तो खारा पानी का संबंध किससे होगा? देखिएगा जिस प्रकार कबई एक प्रकार की मछली होती है और ये मीठे पानी में पाई जाती है, तो इसका आंसर आगे क्या हो जाएगा, स्नेमीन। स्नेमीन जो पाई जाती है ये मछली खारे पानी में पाई जाती है, तो option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन बनता है, यदि स्ट्रेस को ये लिखा जाए तो पल्स को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो स्ट्रेस के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, S T R E double S. पहला अल्फ़ाबेट आपका कैपिटल लेटर में है, तो इससे आपका क्या बनता है, R T R E double S. एक चीज़ देखिए, स्ट्रेस का लास्ट के जो अल्फ़ाबेट है वो बिल्कुल सेम रहे, लेकिन पहला जो अल्फ़ाबेट है वो चेंज हो गया। तो देखिए पहला कैसे चेंज हुआ, तो सबसे पहले अल्फ़ाबेट कोड पता होना चाहिए। एस का होता है उन्नीस, आर का होता है अठारह, तो इसमें कितना घटा, एक घटा। यही तरीका हम लोग पल्स में करेंगे। तो पल्स के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। तो पी से हम लोग कैसे बनाएंगे, तो पी को, पी का जो अल्फ़ाबेट कोड होता है सोलह, इसमें एक घटाएंगे, क्योंकि ऊपर भी पहले अल्फ़ाबेट में एक घटा था, तो इसमें एक घटाएंगे तो आपका आ जाएगा सत्रह। और सत्रह किसका होता है, क्यू का। बाकी के जो अल्फ़ाबेट हैं उनको वैसे ही रख देंगे, तो यू एल एस ई, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। और कौन से ऑप्शन में आ रहा है ये वाला आंसर, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। ओके गाइस, तो गाइस सोलह में से एक घटाएंगे तो पंद्रह आएगा, पंद्रह आएगा, मैंने सत्रह लिख दिया, सॉरी, यहाँ पर ओ होगा, तो option A is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है, दिए गए सांख्यिकी अंकों में गणितीय संक्रियाएं लगाइए। जैसे कि आपका दिया हुआ है चार खालिस्तान तीन चार खालिस्तान चार और बनाना है अड़तालीस, ये कैसे बना, तो ऑप्शन से चुनना है, तो option A is right answer. इसमें देखिए मल्टीप्लाई अगर कर देते हैं तीनों में तो चार तीन बारह, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस मिल गया, तो option A is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखिए। अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार आपको शब्दों को चुनना है, जो अल्फ़ाबेट पहले आता है उसी के आधार पर आपको शब्दों को चुनना है ऑप्शन के माध्यम से। इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, पहले आएगा जॉकी, उसके बाद क्या आएगा जोकुलर, उसके बाद आएगा जोकंड, फिर आएगा जोक, तो option B is right answer. अगला क्वेश्चन है, सौम्या मेरे घर से दस किलोमीटर पश्चिम की ओर गई। तो मान लेते ये मेरा घर है और सौम्या जो है मेरे घर से दस किलोमीटर कहाँ गई, पश्चिम की ओर, तो पश्चिम दिशा आपकी इधर होती है। आगे क्या कहता है, तब वह बाएं मुड़कर बीस किलोमीटर चली, तो बायां नीचे की तरफ होगा, कितना चली, बीस किलोमीटर। आगे क्या कहता है, फिर वह पूर्व में मुड़ी और पच्चीस किलोमीटर चली, तो पूर्व दिशा आपकी कितना हो जाएगा, इधर तरफ हो जाएगी, कितना चलती है, पच्चीस। अब क्या कहता है, और वह अंत में बाएं मुड़कर बीस किलोमीटर चली, तो बायां आपका ऊपर की तरफ होगा, कितना चलती है, बीस किलोमीटर। ये दूरी देखिए, ये वाली दूरी, कलर को थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, ये वाली दूरी और ये दूरी सेम हो गई। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक की दूरी आपकी दस दी हुई, अगर ये पूरी दूरी अगर निकालना चाहें तो ये कितनी होगी, तो नीचे ये पूरी दूरी पच्चीस है तो ये भी पच्चीस होगी। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी बतानी है तो घर से वह कितनी दूरी पर है, अब वह मेरे घर से कितनी दूरी पर, तो ये दूरी हमें बतानी है। तो पच्चीस में से आप दस घटा दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, पंद्रह किलोमीटर। तो option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है यदि जे बराबर एक, के बराबर दो, आई बराबर पाँच, एम बराबर सात, एन बराबर ग्यारह, ओ बराबर तेरह, पी बराबर सत्रह, तब दिए गए व्यंजक में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। तो देखिए एक व्यंजक दिया उसको पहले उतार लेते हैं, एन इंटू क्वेश्चन मार्क, फिर है प्लस एम को ये कोष्टक बंद, फिर है आपका divide by K is equal to इकतीस। इसमें आपको क्वेश्चन मार्क की जगह बताना है कि क्या आएगा, तो कर लेते हैं, इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। एन का देखिए एन बराबर क्या दिया हुआ इलेवन, तो यहाँ पर इलेवन लिख देते हैं। फिर है मल्टीप्लाई क्वेश्चन मार्क, फिर है प्लस एम, एम की वैल्यू देखिए कहाँ कितनी है सात, तो सात लिख दिया, फिर कोष्ट छोटा कोष्टक बंद, फिर है डिवाइड बाई के, के की वैल्यू कितनी है दो, दो लिख दिया बराबर इक्कीस, इकतीस। अब बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले छोटा कोष्टक सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा ग्यारह क्वेश्चन मार्क प्लस सेवन और बटे में ये दो हो जाएगा, क्योंकि डिवाइड है इसलिए बटे में दो बराबर इकतीस हो जाएगा। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ग्यारह question mark plus seven is equal to कितना हो जाएगा, इकतीस दूनी कितना होता है बासठ। अब देखिए उधर जाएगा सात तो आपका घट जाएगा तो ग्यारह, तो आपका ग्यारह question mark is equal to कितना हो जाएगा, बासठ में से सात जाएगा तो आपका पचपन हो जाएगा। अब ये काटेंगे तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू क्या आ जाएगी पाँच, और पाँच देखिए किसका अल्फ़ाबेट कोड है, तो यहाँ पर देखिए ऊपर आई का है, तो आंसर क्या हो जाएगा पाँच। गाइस ये आपका किसका है, पाँच आपका एल का है, ये एल दिया हुआ है, तो option A is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है दिए गए विकल्पों में से उस शब्द का चयन कीजिए जो कि दिए गए हुए शब्द के अक्षरों के प्रयोग से नहीं बनाया जा सकता है। तो देखिए करस्पॉन्डेंस बनाया जा सकता है, रिस्पॉन्ड भी बनाया जा सकता है और कंडेंस भी बनाया जा सकता है, क्योंकि इनके जितने भी अल्फ़ाबेट हैं आपको करस्पॉन्डेंस में मिल जाएंगे, लेकिन रेस्पोडेंट में नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि रेस्पोडेंट में आपका लास्ट में टी अल्फ़ाबेट है ये यूज हुआ है, लेकिन ये जो टी अल्फ़ाबेट है आपको करस्पॉन्डेंस शब्द में नहीं है, तो इसलिए ऑप्शन डी नहीं बनाया जा सकता, तो option D is right answer. अगला क्वेश्चन क्या कहता है, साधारण ब्याज की वार्षिक दर से सोलह सौ रुपये का दो वर्ष तीन महीने का साधारण ब्याज दो सौ बावन रुपये, तो दर बताइए। तो देखिए पी की वैल्यू मतलब मूलधन आपका स्टार्टिंग में कितना दिया हुआ है सोलह सौ रुपये, और टाइम कितना दिया हुआ है, टी इजकल टू दो वर्ष तीन महीना, मतलब three years three month, sorry two years three months. अब इसको अगर वर्ष में कन्वर्ट करें तो कैसे करेंगे, तो देखिए टू तो आपका हो गया, टू ईयर तो हो गया। अब एक साल में कितने महीने होते हैं, बारह, और लेकिन यहाँ पर तीन दिया हुआ है तो ये तीन ऊपर आ जाएगा और बटे में कितना हो जाएगा टोटल बारह, मतलब बारह मई से तीन महीने दिए हुए हैं तो ये इतना हो जाएगा। इसको सिंपल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करें तो ये आ जाएगा आपका नौ बटे चार, नौ बटे चार। आगे क्या कहता है, एस आई की वैल्यू हमें दिया है, वो साधारण ब्याज दिया हुआ है एस I equal to दो सौ बावन रुपये। अब हमें क्या निकालना है, दर बतानी है, स्मॉल are की वैल्यू बतानी है। तो देखिए साधारण ब्याज इक्वल टू क्या होता है, P R T upon hundred, P की वैल्यू है सोलह सौ, स्मॉल are की वैल्यू हमें निकालनी है, टी कितना है नौ बटे चार और बटे में हंड्रेड, ये हो जाएगा दो जीरो से दो जीरो ये कट जाएगा, चार से ये काटेंगे चार चक्कू सोलह। एस आई की वैल्यू हमें पता है दो सौ बावन दी हुई है, तो दो सौ बावन इक्वल टू कितना हो जाएगा, देखिए चार ये दिया हुआ है, नौ ये दिया है, तो नौ चौक छत्तीस, मतलब छत्तीस आर. तो स्मॉल are की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ से छत्तीस से दो सौ बावन काटेंगे तो आपकी हो जाएगी सात प्रतिशत। तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है, यदि किसी गोले की त्रिज्या 21 सेंटीमीटर हो तो गोले का आयतन ज्ञात कीजिए। तो हमें त्रिज्या पता है, स्मॉल are की वैल्यू पता है 21 सेंटीमीटर है। मान लेते हैं गोले की त्रिज्या स्मॉल are है जो कि है 21 सेंटीमीटर। तो गोले का आयतन क्या होता है, गोले का आयतन is equal to चार बटे तीन पाई आर क्यूब ये होता है। अब हम लोग वैल्यू पुट करेंगे तो चार बटे तीन पाई की वैल्यू कितनी रखते हैं हम लोग, बाईस बटे सात, आर की वैल्यू है आपकी इक्कीस, तो इक्कीस इंटू इक्कीस इंटू इक्कीस तीन बार हो जाएगा। तो अब इसको अगर सॉल्व करेंगे तो सात से ये तीन बार कटा, सात तिया इक्कीस, तीन से ये तीन कट गया। अब ऊपर कितना बचा, फोर इंटू ट्वेंटी से two into twenty one into twenty one ये आया। इसका मल्टीप्लाई करने पर आपका आंसर कितना आएगा, आपका आ जाएगा अड़तीस हज़ार आठ सौ आठ सेंटीमीटर क्यूब या घन सेंटीमीटर। तो ये कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ये आ जाएगा अड़तीस हज़ार आठ सौ आठ किस में आ रहा है, ऑप्शन ए में। Option A is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है, एक 280 मीटर लंबी रेलगाड़ी 220 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, तो टोटल लंबाई पहले निकाल लेते हैं। टोटल लंबाई कितनी हो जाएगी, 280 प्लस तीन दो सौ बीस, तो ये कितनी हो जाएगी, जीरो ये हो जाएगा, फिर जीरो हासिल लगा एक, पाँच सौ, तो पाँच सौ आपकी टोटल लंबाई हो गई। अब क्या कहता है, प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लेगी, मतलब स्मॉल टी की वैल्यू बतानी है। और चाल आपकी दी हुई है, स्पीड इक्वल टू कितनी है, साठ किलोमीटर प्रति घंटा। चूंकि लंबाई हमें मीटर में दी हुई है लेकिन चाल हमें किलोमीटर में दी है, तो इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, तो साठ इंटू पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई। ओके गाइस, अब देखिए हमें चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। समय हमें निकालना है, तो समय इक्वल टू क्या हो जाएगा, दूरी बटे चाल। दूरी कितनी है आपकी टोटल 500, चाल कितनी है आपकी साठ इंटू फाइव बटे अठारह, पाँच बटे अठारह, तो अठारह ऊपर चला जाएगा आपका। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए पाँच से ये पाँच सौ काटेंगे तो हंड्रेड ये हो जाएगा, हंड्रेड। अब छः से ये काटेंगे अठारह, तो ये तीन हो जाएगा और नीचे कितना हो जाएगा दस। तो आगे लिख लेते हैं हंड्रेड इंटू थ्री बटे दस इंटू फाइव। अब एक जीरो से एक जीरो ये कटा, पाँच से फिर ये दस काटेंगे दो, फिर दो इंटू थ्री कितना हो जाएगा छः। मतलब आपका कितना आ जा रहा है, छः निकल रहा है, लेकिन छः नहीं आएगा, मैंने कहीं गलत काटा है आपका। देखिए पाँच सौ इंटू अठारह है और बटे में साठ इंटू फाइव है, तो दोबारा करते हैं। देखिए टी की वैल्यू आपकी है, रुकिए एक मिनट, टी इक्वल टू आपका दिया हुआ है पाँच सौ इंटू अठारह बटे साठ इंटू फाइव, ये है। इसको अगर सॉल्व करेंगे तो ये पाँच से ये पहले ऊपर काट लेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा, सौ आ गया। अब देखिए ये छः से काटेंगे तो नीचे आ जाएगा दस, कितना आ जाएगा दस, और ऊपर कितना ये अठारह, तो ये तीन बार जाएगा, छः तीन अठारह। तो देखिए हंड्रेड इंटू सौ बटे दस हो जाएगा। अब जीरो से जीरो काटेंगे तो आपका तीन में दस का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा तीस सेकेंड। तो option C is right answer. काटा मैंने थोड़ा सा गलत था, लेकिन आप सही कर लीजिएगा, आपका option C is right answer हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। शायद अगला क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा है। सत्तर ग्राम और एक किलोग्राम का अनुपात क्या होगा? तो सत्तर ग्राम और एक किलोग्राम का अनुपात निकालना है, तो इसको भी ग्राम में कन्वर्ट कर लेंगे। तो सत्तर ग्राम ये हो गया, एक किलोग्राम में कितने होते हैं एक हज़ार ग्राम। अब इसको सिंपल में एक जीरो से एक जीरो कटा तो आपका आ जाएगा सात अनुपात सौ।
तो option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है बहुत ही सिंपल सा है, देख लेते हैं। एक स्कूल में लड़के तथा लड़कियों लड़कियां दो अनुपात तीन के अनुपात हैं। मान लेते हैं कि टोटल स्टूडेंट की संख्या हम लोग मान लेते हैं हंड्रेड, हमेशा मानते हैं, और इसमें लड़के तथा लड़कियों का अनुपात कितना है, बॉयज़ एंड गर्ल्स का रेशियो कितना दिया हुआ है, दो रेशियो थ्री। तो यहाँ से हम लोग बॉय की संख्या निकाल सकते हैं। तो बॉय की संख्या कितनी हो जाएगी, बॉय का आपका रेशियो दो है तो दो ऐसे हो जाएगा, कितने में से, हंड्रेड में से, और बटे में क्या हो जाएगा, इन तीनों का योग, दोनों का योग कितना हो जाएगा, पाँच। तो ये पाँच से ये काटेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, पाँच दूनी दस, मतलब चालीस आ जाएंगी। तो चालीस आपके गर्ल्स, सॉरी चालीस आपके बॉयज़ हो गए, तो गर्ल्स कितनी हो जाएंगी सौ में से, साठ हो जाएंगी। ओके, तो बॉय का आपका हो गए चालीस, गर्ल्स हो गई साठ। अब देखिए आगे क्या कहता है, यदि पच्चीस परसेंट लड़के तथा बीस प्रतिशत लड़कियां छात्रवृत्ति धारक हों तो स्कूल के उन छात्रों का प्रतिशत क्या होगा जो छात्रवृत्ति धारक नहीं है। तो सबसे पहले हम लोग छात्रवृत्ति धारक की संख्या निकाल लेंगे। छात्रवृत्ति धारक तो पच्चीस परसेंट लड़के हैं जिनको छात्रवृत्ति मिल रही, मतलब चालीस का पच्चीस परसेंट निकाल लेंगे हम लोग। तो चालीस का पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा, एक जीरो से एक जीरो कटा, फिर दो से ये काटेंगे, दो दूनी चार, दो पंजे दस, पाँच से ये काटेंगे पचम पच्चीस, तो दस हो गए आपके लड़के जो कि छात्रवृत्ति धारक हैं। अब बीस परसेंट लड़कियों की बात हो रही है तो साठ का बीस परसेंट निकालेंगे, क्योंकि टोटल लड़कियां कितनी है साठ, तो साठ का बीस परसेंट निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा, जीरो से जीरो कटा, फिर जीरो से जीरो कटा, तो छः दूनी बारह, तो टोटल छात्रवृत्ति धारक कितने हो गए, दस और बारह कितने होते हैं, बाईस, मतलब टोटल बाईस हो गए। बचा कितने, बाईस परसेंट आपके छात्रवृत्ति धारक हो गए टोटल में से। और जब बाईस परसेंट छात्रवृत्ति धारक हैं तो छात्रवृत्ति धारक नहीं है वो कितना होगा, हंड्रेड से बाईस घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, अठहत्तर प्रतिशत। तो option A is right answer. I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, दो प्राकृत संख्याएं तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है, तो इनका इनका गुणनफल आपका इक्कीस सौ साठ है, तो इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी। तो देखिए दो संख्याएं दी हुई हैं प्राकृत संख्याएं, जो कि रेशियो कितना है तीन अनुपात पाँच। तो इसमें से अगर x का दोनों में मल्टीप्लाई कर दें तो आपकी संख्या निकल आएगी। तो पहली संख्या हो जाएगी थ्री एक्स, दूसरी संख्या हो जाएगी फाइव एक्स। तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, फाइव एक्स, यही बताना है हमें। अब इनका गुणनफल हमें दिया हुआ है, मतलब three x into five x की वैल्यू कितनी है, इक्कीस सौ साठ। तो देखिए पाँच पंद्रह एक्स स्क्वायर ये हो जाएगा, तो इक्कीस सौ साठ हो जाएगा। अब पंद्रह से ये काटेंगे इक्कीस सौ साठ, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा, पंद्रह दूनी पंद्रह एकम पंद्रह, एक बार गया, बचा छः, पंद्रह चक्कू साठ, फिर पंद्रह चक्कू साठ, एक सौ चौवालीस आ गए। तो एक्स की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई आपकी बारह।
स्क्वायर हटाएंगे, अंडर रूट लगाएंगे तो आपका अंडर रूट से बाहर निकलेगा तो कितना आ जाएगा बारह। अब सबसे बड़ी हमें संख्या बतानी है फाइव एक्स, तो फाइव एक्स की वैल्यू हमें बतानी है, तो फाइव इंटू एक्स की वैल्यू हम लोगों ने बारह निकाली है, तो पाँच में बारह का मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका कितना हो जाएगा साठ। तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी साठ, option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है रूपल ने एक गाड़ी इतने रुपए में खरीदी, तो आपका सीपी कितना हो जाएगा, दिया हुआ है दो पच, दो पाँच और चार बार जीरो, एक दो तीन चार, तथा इतने में बेच दी, तो आपका एसपी कितना है चौंतीस आठ ट्रिपल जीरो। तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। तो देखिए आप अगर कोई चीज़ को इतने रुपए में ख़रीद रहे हैं और ज़्यादा में बेच रहे हैं तो आपको लाभ ही तो होगा, तो प्रतिशत लाभ आपको बताना है। तो प्रतिशत लाभ क्या होगा, एसपी में से सीपी घटा देंगे तो चौंतीस आठ हज़ार में से हम लोग घटाएंगे, चौंतीस आठ ट्रिपल जीरो से हम लोग घटाएंगे पच्चीस चार बार जीरो, और बटे में क्या हो जाएगा सीपी, सीपी कितना है पच्चीस चार बार जीरो और मल्टीप्लाई हो जाएगा हंड्रेड। ये हो जाएगा, ये होता है आपका परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट। तो आपका कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका अट्ठानवे हज़ार बटे में ढाई लाख इंटू हंड्रेड। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा उनतालीस पॉइंट टू प्रतिशत। तो option C is right answer. Question है मक्खी शब्द का तत्सम रूप क्या होगा, तो ऑप्शन डी मच्छिका। और विराट का विलोम क्या होता है, तो विराट का विलोम शब्द क्या होगा, ऑप्शन डी क्षुद्र। यमुना का पर्यायवाची क्या होता है, तो यमुना का पर्यायवाची आपका हो जाएगा ऑप्शन डी कालिंदी। तो क्वेश्चन करना डायरेक्शंस हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे से सौ के लिए। Choose the most appropriate alternative of full fill in the blanks. तो क्वेश्चन है I like the Khalistan of W B Yeats, तो यहाँ पर क्या भरेंगे, ऑप्शन बी पोएट्री, ये पोएट्री के लेखक हो जाएंगे। अगला है Khalistan is better than nothing, तो आगे क्या भरा जाएगा, something is better than nothing. आज का लास्ट क्वेश्चन है the children did not make Khalistan, या आगे क्या भरा जाएगा, नॉइस है, आगे आगे भरा जाएगा मच, मच नॉइस। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।